पिछली क्लास में हमने द्वितीय पाठ के हिंदी और शब्दार्थ पढ़े थे। आज हम द्वितीय पाठ के अभ्यास प्रश्न करने जा रहे हैं। सबसे पहला प्रश्न है, उच्चारणम कुरुते। उच्चारण करो। छात्रः, लता, प्रयोगशाला, लेखिका, शिक्षिका, पेटिका, माला, सेविका, नौका, छुरिका, कलिका, गायिका। इसके पश्चात हम दूसरा प्रश्न करेंगे, जिसमें क्या दे रखा है? चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चार्यत। कि चित्र को देखकर क्या करना है? पदों का उच्चारण करना है। पहला शब्द क्या दे रखा है? सुई का चित्र दे रखा है। सुई को संस्कृत में क्या कहते हैं? सूचिका। क्या कहते हैं? सूचिका। दूसरा चित्र दे रखा है चींटी का। चींटी को क्या कहते हैं? पिपलिका। क्या कहते हैं? पिपलिका। तीसरा चित्र है चाबी का दे रखा है। चाबी को संस्कृत में क्या कहते हैं? कुंचिका। क्या कहते हैं? कुंचिका। चौथा चित्र दे रखा है अपना साइकिल का। साइकिल को क्या कहते हैं संस्कृत में? द्विचक्रिका। क्या कहते हैं? द्विचक्रिका। फिर अपना मेज का चित्र दे रखा है। मेज को संस्कृत में क्या कहते हैं? उत्पीठिका। क्या कहते हैं? उत्पीठिका। फिर मक्खी का चित्र दे रखा है। मक्खी को क्या कहते हैं? मक्षिका। क्या कहते हैं? मक्षिका। माचिस का चित्र है। माचिस को क्या कहते हैं? अग्नि पेटिका। क्या कहते हैं? अग्नि पेटिका। फिर एक फुटे का चित्र दे रखा है। फुटे को संस्कृत में क्या कहते हैं? मापिका। क्या कहते हैं? मापिका। वीणा का चित्र है। वीणा को क्या कहते हैं? वीणा। संस्कृत में और हिंदी में समान शब्द है वीणा। इसके पश्चात अपना है दूसरा प्रश्न। वर्ण संयोजनम कृत्वा पदम कोष्ठ के लिखत। यानी कि वर्णों को मिला करके पद को कोष्टक में लिखना है, ब्रैकेट में लिखना है। जैसे पहला शब्द दे रखा है यथा क उ, यानी कि कु, र उ, रु, त, अ, तह। शब्द क्या बना? कुरुतः। फिर है उ, आधा द, य, द्य, आ, द्या, न, ए, ने, उद्याने। शब्द क्या? उद्या, उद्याने। शब्द क्या? उद्याने। फिर है आधा स, थ, आ, ल, ई, क, आ, स्थालिका, स, थ, आ, था, ल, ई, ली, क, आ, का। शब्द बना स्थालिका। घ, अ, घ, ट, ई, टी, क, आ, का। क्या बन गया? घटिका। स, त, र, ई, स्त्री। क्या बन गया? आधा स, त और र मिलकर त्र, ई। क्या बना? स्त्री। ल, इंग, अंग, अ, लिंग। क्या बना? स्त्रीलिंग। म, अ, म, प, ई, पी, क, अ, का। शब्द बन गया मापिका। इसके पश्चात क्या है? अगले में पदानाम वर्ण विच्छेदम प्रदर्शित, यानी कि क्या करना है? पदों का वर्ण विच्छेद करना है, अर्थात उनको अलग अलग करके दिखाना है, लिखना है, प्रदर्शित करना है, अर्थात दिखाना है, प्रदर्शन करना है। जैसे यथा कोकिले, कोकिले में क, ओ, को, क, ई, की, ल, ए, ले, क्या बना? क, ओ, को, क, ई, की, ल, ए, ले, क्या बन गया? कोकिले, कोकिले, क्या बन गया? कोकिले। इसी प्रकार अपने चटके के बनेंगे च, ट, के, यानी कि च, अ, ट, अ, क, ए, के, च, ट, के, चटके। धाविका में क्या? ध, आ, व, ई, क, आ, धाविका। कुंचिका में क, उ, न, च, ई, क, आ, कुंचिका, कुंचिका, क्या बन गया? कुंचिका। ख, ख, अ, ट, व, आ, खट, ख, ट, व, खटवा। छ, उ, र, ई, क, आ, छ, री, क, आ, क्या बन गया? छुरी का। छ में उ छु, र, ई, री, क, आ, का, छुरी का, छुरी का। इसके पश्चात तीसरा प्रश्न है कि चित्र को देखकर संस्कृत पद लिखने हैं अपने को। हमें पता है भी कि ये क्या है? मेज है। मेज को संस्कृत में हमें अभी पढ़ा है हमने, क्या कहते हैं? उत्पीठिका। क्या कहते हैं? उत्पीठिका। और ये क्या है? एक बक्सा दे रखा है, पेटी है। पेटी को संस्कृत में क्या कहते हैं? पेटिका। क्या कहते हैं? पेटिका। एक नौका का चित्र है, नाव का चित्र है। नाव को संस्कृत में क्या कहते हैं? नौका। क्या कहते हैं? नौका। चिड़िया का चित्र है, इसको गोरैया भी कहते हैं, चिड़िया भी कहते हैं। इसको संस्कृत में क्या कहते हैं? चटका। क्या कहते हैं? चटका। एक वृद्ध स्त्री का चित्र दे रखा है तो उसको क्या कहते हैं? वृद्धा। क्या कहते हैं? वृद्धा।
एक फूटे का चित्र दे रखा है, फूटे को संस्कृत में क्या कहते हैं? मापिका। क्या कहते हैं? मापिका। अब है प्रश्न नंबर चार। वचनानुसार रिक्त स्थानानि पुरते जैसा हमें बताया गया है, उसी के अनुसार हमने रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। यथा लता, लते, लतः। इस इसमें अपने को गीता का बनाना है। गीता, गीते, गीता। ऐसे हम पेटी के शब्द दे रहे द्विवचन का दे देखो लते, गीते, पेटी के। तो इससे पहले क्या आएगा? जैसे लता, गीता, पेटी का। इधर हम क्या बनाएँगे? लता, गीता तो यहाँ पे क्या आएगा? पेटी का। इसी तरह हमें आगे भी करना है, पन्ने को पलटेंगे। आगे है खटवाहा चित्र, वो लास्ट में बहुवचन का दे रखा है तो हम एक वचन में क्या लिखेंगे? खटवा, खटवे, खटवाहा। उसके पश्चात सा सा ते तहा, क्या बनेगा? सा ते तहा। रोटी के द्विवचन का रूप दे तो रोटी का, रोटी के, रोटी का। इस तरह है हमने इनको लिखना है और अपनी कॉपी में याद करना है। बाकी प्रश्न कल करेंगे। धन्यवाद।